चर्चित कवि दुष्यंत कुमार की गजल की दो लाइनें हैं। कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछाल कर देखो मेरे यारो। दुष्यंत कुमार की इन पंक्तियों को सही साबित करके दिखाया है बाएं हाथ के तेज गेंदबाज T Natarajan ने, जो आज से 50 दिन पहले तक आईपीएल खेल रहे थे। अब टीम इंडिया के तीनों फॉर्मेट में डेब्यू कर चुके हैं। हर खिलाड़ी का सपना अपने देश के लिए टेस्ट क्रिकेट खेलना होता है। शुक्रवार को T Natarajan का यही सपना पूरा हो गया। गाबा में चौथे टेस्ट मैच में उन्हें टेस्ट कैप मिली। गेंदबाजी कोच भरत अरुण ने उन्हें टेस्ट कैप सौंपी। इस तरह से वो टीम इंडिया के 300वें टेस्ट क्रिकेटर बन गए हैं। T Natarajan की कहानी किसी फिल्मी स्क्रिप्ट से कम नहीं है। इस क्रिकेटर को आईपीएल में अच्छे प्रदर्शन के बाद बतौर टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट टीम में शामिल किया गया। टी ट्वेंटी सीरीज में खेलना उनका तय नहीं था, क्योंकि भारत के पास उनसे भी अच्छे तेज गेंदबाज थे, लेकिन खिलाड़ियों को हुई चोटों के कारण सबसे पहले T Natarajan को वनडे डेब्यू करने का मौका मिला। Natarajan ने 2 दिसंबर 2020 को कैनबरा में डेब्यू किया। वहां 2 विकेट लेकर अपनी छाप छोड़ी। फिर उन्हें टी ट्वेंटी सीरीज के तीनों मैचों में मौका मिला। T Natarajan ने अपनी प्रतिभा वहां भी दिखाई और वह सीरीज के सबसे अच्छे गेंदबाज साबित हुए। वनडे और टी ट्वेंटी टीम में डेब्यू के बाद Natarajan को बतौर नेट गेंदबाज टेस्ट टीम के साथ रखा गया। वो रोजाना भारतीय बल्लेबाजों को प्रैक्टिस कराते थे। बोर्ड ने उन्हें बतौर नेट गेंदबाज टीम के साथ रखा हुआ था। हालांकि उस समय उन्हें कोई नहीं जानता था कि Natarajan की किस्मत ब्रिस्बेन आते आते चमक जाएगी। चौथा टेस्ट आते ही शमी बुमराह चोटिल हो गए, जिसके बाद Natarajan को डेब्यू करने का मौका मिला। T Natarajan की कहानी इसलिए भी खास है क्योंकि ये खिलाड़ी तमिलनाडु के एक छोटे से गांव चिनापामपट्टी में जन्मा और उनकी मां मजदूरी कर परिवार का गुजारा करती थी। Natarajan टेनिस बॉल से क्रिकेट खेलते थे। एक दिन उन पर कोच जयप्रकाश की नजर पड़ी, जिसके बाद बाएं हाथ के इस गेंदबाज को तमिलनाडु प्रीमियम लीग में खेलने का मौका मिला। Natarajan ने इसके बाद आईपीएल में जगह बनाई। फिर आगे की कहानी तो पूरा देश जानता है। आज Natarajan अपनी गेंदबाजी से सभी भारतीयों के दिलों में छाए हुए हैं। तो T Natarajan के संघर्ष के बारे में आपकी क्या राय है? आप अपनी राय हमें comment सेक्शन में जरूर बताएं और अन्य ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें।